ये कौपर का गिलास या लोटा, कोई भी एक चीज इस मटके के पानी में डालके छोड़ देनी है कोई भी ऐसा तत्व नहीं है जो मिट्टी में न होता हूँ तो मिट्टी में जब आप कौपर का गिलास छोड़ दोगे तो साथ दिन बाद उसको निम्बू से ही साफ करना है तो ये बन गया हमारा मिनरल वाटर जो कि असली मिनरल वाटर होता है ये होता है मटके में कॉपर का गिलास ये लोटर डालके छोड़ दिया फिर इसी पानी को इसी पानी को हमने जब 12 घंटे कम से कम पड़ा रहा तो हमने भर दिया एक काज के जग में और मैं आपको बता रहा हूँ मिनरल वाटर उसको अलकलाइन वाटर और इसको फिर मैजिक वाटर बनाने का तरीका और मैं हूँ अचारे मनीश मेरे साथ है डॉक्टर अफदेश पांडे जो MBBS MD है इस पानी को जब हमने ले लिया तो ये जो चीज़ें आप देख रहे हो गाजर कीरा, निम्बू अदरक, मिर्च धनिया, पुदीना और आमला अब इनी के अंदर इनी के, जो भी इनके पीसिस बड़े-बड़े हैं काट के हमने इसमें दो-दो तीन-तिन पीस डाल दिये ये तुलसी के पत्ते डाल दिये ये इसमें अदरक कम से कम इतनी लंबी अदरक ये लगबग दो उगली जितनी अदरक यानि कि ये उगली ये दो अदरक के पीस बड़े-बड़े मैंने इसमें डाल दिये और ये इसमें मैंने धनिया पुदीना अब इसमें दो मिर्चे डाल दी अब ये पानी हमारा alkaline water बन रहा है अब इसको magic water बनाना है तो जब इसको पड़े हुए 6 गंटे हो जाएं कम से कम इस पानी को डॉक्टर अफधेश पान्डे ये भी बता देंगे कि ये पीना क्यूं है तो उसके बाद जब ये 6 गंटे पड़े वे हो गए उसके बाद इसमें डालने हैं आमले के 3 या 4 टुकड़े अब ये बनेगा magic water cancer liver fail kidney fail autoimmune disease इन सब में ये पानी रामबान काम करेगा और ये ही चीज ये ही alkaline water जब आमला ड़ जाता है तो बन जाता है magic water डॉक्ट साब आप बता दो कि ये पीना क्यूं है acidity में जीवन जलता है alkalinity में जीवन पलता है ocean alkaline है जीवन पलता है आपका blood alkaline है भी काम करते हैं body acid बनाती है इस acid को निकालने का body के पास चार ही तरीके है respiration, perspiration, urination and defication अगर इन चारों से वो acid जतना बन रहा है ना निकला उसको और पांचवा क्या तरीका है निकालने का उसको alkaline कर दें इसलिए alkaline water कई बीमारियों को ठीक कर देता है अब मैं आपको बोलना चाहूँगा इसको पीना कैसे है सुबा उठके खाली पेट इस तरह बिल्कुल नीचे नीचे बैठें आप उकडू बैठके जैसे इंडियन टॉयलेट वाला स्टाइल है इस तरह बैठके इसको एक गुट पीना है ध्यान से देख लीजिए एक गुट पीना है इसको मुँ में चवाओ एक गुट पीके 32 बार चवाना है उसके बाद इसको कुला करना है चवाओ मुँ मों चवाओ जैसे रोटी खाते हैं आपनी चबाओ इस दातों से हिलाओ दातों को उसके बाद इसको अंदर लेना है इस तरह खाली पेट एक गिलास और दिन में तीन से चार बार ये आपको alkaline water अगर आपने पी लिया तो cancer, stage 4 cancer, autoimmune disease, liver fail, kidney fail इन सब में ये राम मान काम करेगा और हिम्स hospital चंडीगड में जहां हम इस टाइम हैं यहां पूरे भारत से liver fail के, kidney fail के, stage 4 cancer के autoimmune disease के patient आ रहे हैं डॉक्स अब खुद nuclear medicine के डॉक्टर हैं stage 4 cancer के patient के तीन patient हो चुके हैं हमारे पस पिछले चार मिनों की report भी negative आ चुकी है, normal आ चुकी है और 61 patient kidney fail के हैं जिनका dialysis पूरी तरह बंद दो चुका है, जो दुनिया में अपनी तरह से पहली बार हुआ है ऐसा एक मिसाल है, जी तो हम यही तरीकी से, छोड़े छोड़े scientific तरीकों से कैसे diseases को reverse करना है वो हम कर रहे हैं यहां पे और यह alkaline water उसका, magic water that is उसका एक बहुत बड़ा जर्या है तो आप से इतनी ही दुआ है इतनी ही गुजारिश है कि यह आवला, जिसमें एक आवले में लगबग 6 किलो संत्रेजना vitamin C होता है गाजर में vitamin A, vitamin A, B12 vitamin C, vitamin D जो धूप से मिलता है वो सारा कुछ इस magic water पीने के बाद अगर आप धूप में बैठोगे तो वो तीन गुना ज्यादा काम करेगा तो कोई भी बिमारी जो ला इलाज है वो हिम्स hospital चंडिगर में हम लोग उस पे उपर काम कर रहे हैं